अविनाश पांडे जी, प्रमोध दिवारी जी, संजे सिंग जी, कलीम खान जी, दिनेश पालिवाल जी, अंचुल त्रपाथी जी, कल्यान सिंग जी, रेका वर्मा जी, अनिल पाल जी, मनोज दिक्षेच जी, स्टेज पे इंडिया गडबंदन के वरिश नेता, इंडिया गडबंदन के प्यारे कार्य करता, बबडशेर, जो अब एक साथ पीम में जाके शिकार कर रहे हैं, प्रेस के हमारे मित्रों, कहना पड़ता है मगर ये हमारे मित्र नहीं है, ये मोधी जी के मित्र है, 24 घंटा उनका काम करते रहते हैं, इन बिचारों की गल्ती नहीं है, इनको सैलरी की जरूरत है, तो जो इन से कहा जाता है, ये करते हैं, मालिक इनके अधानी है, रिमोट कंट्रोल किसी और के हाथ में, अच्छा, अभी आपने कहा कि आपकी 250 गाड़ियों को रोका गया है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, 250 रोको, 400 रोको, 1000 रोको कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है, जितनी रोकनी है, रोको, यहाँ पर इंडिया गड़ बंदन की जीत होगी, अखिलेश यादव की जीत होगी, और उत्तर प्रदेश में आप देखना, मैं आपको लिख के दे रहा हूँ, उत्तर प्रदेश में इंडिया गड़ बंदन का तुफान आ रहा है, आप लिखके ले लो यहां पर बीजेपी की सबसे बड़ी देश में सबसे बड़ी हार उत्तर प्रदेश में होने जा रही है लिखके ले लो क्यों क्योंकि देश को उत्तर प्रदेश रास्ता दिखाता है और उत्तर प्रदेश ने मन बना लिया है कि उत्तर प्रदेश में बदलाव होना है और हिंदुस्तान में बदलाव होना है इसी लिए डिसिजन भाईयों और बेहनों ले लिया गया है जनता ने मन बना लिया है आपने देखा होगा आपने देखा होगा दस साल नरेंद्र मोधी जी ने अदानी और अम्बानी का नाम नहीं लिया दस साल हजारों स्पीचे दी अदानी अम्बानी का नाम तक नहीं लिया मगर अब भाईयों देखिए जब कोई डर जाता है तो उन्हीं लोगों का नाम लेता है जो सोचता है बचा पाएं इसलिए नरेंद्र मोधी जी ने अपने दो मित्रों का नाम ले लिया कि भाईया मुझे आके बचाओ इंडिया गडबंदन ने मुझे घेर लिया है मैं हार रहा हूँ मुझे बचाओ अदानी अम्बानी जी मुझे बचाओ इसलिए नरेंद्र मोधी जी ने नाम लिया अच्छा उनको ये भी मालुम है कि अदानी जी कौन से टेंपो में और कैसे पैसा भेजते हैं पर्सनल एक्सपीरियन्स है प्रधान मंत्री जी का टेंपो वाला तो भाईयों और बेनों अब बीजेपी नरेंद्र मोधी अमिद्शा आपके ध्यान को इधर उधर ले जाने की कोशिश करेंगे अगले 10-15 दिन में आप देखना यह आपके ध्यान को भटकाने की कोशिश करेंगे कभी इधर कभी उधर कभी इधर आपको भटकना नहीं है हिंदुस्तान के चुनाव में एक ही मुद्दा है उस मुद्दे से सारे के सारे मुद्दे निकलते हैं मुद्दा भाईयों वेनों यह हिंदुस्तान का संविधान ये जो है इस किताब ने हिंदुस्तान के गरीबों को, पिछणों को, गलितों को, आदिवासियों को, किसानों को, मजदूरों को, जोटे वियापारियों को अधिकार दिया है जो भी आपको मिला है, चाहे वो वोट हो, चाहे वो रेजर्वेशन हो, चाहे वो पब्लिक सेक्टर हो, नौकरी हो, जमीन हो, जो भी आपको हक मिले हैं, इस किताब ने आपको हक दिये हैं ये गांदी जी और अमबेटकर जी की देन है, और बीजेपी ने मन बना लिया है, कि अगर वो चुनाव जीते, तो वो इस कॉंस्टिटूशन को, सम्विधान को रद करने जा रहे हैं और मैंने, और अकिलेश जी ने, निर्ने ले लिया है, कि इस किताब को, बीजेपी छोड़ो, दुनिया की कोई भी शक्ति नहीं छूँ सकती है क्योंकि इस किताब में, हिंदुस्तान के गरीब लोगों की आत्मा है, भावनाए है, भविश्य है, विकास है नरेंद्र मोधी जी, 22 लोगों के लिए काम करते हैं, भावियों और बेहनों, 22 लोगों का, उन्होंने 16 लाख करोर रुपिया कर्जा माँद किया है 16 लाख करोर रुपिया मतलब, 24 साल का मनरेगा का पैसा नरेंद्र मोधी जी ने 22 लोगों को दिया है कि बाई और बेनों मैं आपसे पूछना चाहता हूं आपका नरेंद्र मोधी जी ने कितना करजा माग किया है आज किसानों के नहीं किया मजदूरनों का नहीं किया बेरोजगार युवाओं का नहीं क्या 22 लोगों खक्या, हालत यह है कि 22 लोगों के पास उतना धन है जितना 70 क्रोड़ लोगों के पास है, आप सोचिए, स्टेज में पहली लाइन में तक्रीबं 22 लोग बेठा है, हिंदूस्तान में ऐसे 22 लोगot है, जिनके पास उतना ही दन है जितना सत्तर कोडोड हिंदुस्तानियों के पास यह है नरेंद्र मोदी जी का काम तो हमने निन्ने ले लिया है कॉंग्रेस पार्टी ने इंडिया गड़ बंदन ने कि अगर वो 22 अरब पती बना सकते है तो हम करोणों लाख पती भी बना सकते हैं भाई और बेनों गरीब परिवारों की लिस्ट बनेगी उसमें दलेत आदिवासी पिछड़े गरीब जेनरल कास माइनॉरिटी सारे के सारे गरीब परिवारों की लिस्ट बनेगी पूरे हिंदुस्तान की लिस्ट बनेगी जो मैं आपसे कहने जा रहा हूँ ये काम किसी भी सरकार ने दुनिया की किसी भी सरकार ने नहीं किया है सारे गरीबों की लिस्ट बनेगी हर परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा और उस महिला के बैंक अकाउंट में साल के एक लाख रुपे डाल दिये जाएंगे महिने के 8500 रुपे हर महिना एक तारी को कटा कट कटा कट कटा कट कटा कट करोणों परिवारों के बैंक अकाउंट में जिन्दगी बदल जाएगी जैसे नरेंद्र मोदी जी ने 22 लोगों को मदद की वैसे ही हम करोणों लोगों को लाख पती बनाने जा रहे हैं भाई और बेहनों यह पैसा हर महीने मिलेगा और उस दिन तक मिलेगा जिस दिन तक यह परिवार गरीबी रेका से नीचे होंगे जब तक यह गरीबी रेका के उपर नहीं जाएंगे उस दिन तक हर महीने इनको पैसा मिलता जाएगा मिलता जाएगा मिलता जाएगा मिलता जाएगा यह मीडिया वाले कहेंगे कि देखो इंडिया घटबंदन गरीबों की आदत बिगाड़ रहा है मैं इनसे कहना चाहता हूँ जब नरेंद्र मोधी जी ने अदानी जी का लाकों करोर रुपए करजा माग किया तो उनकी आदत नहीं बिगड़ी किया और अपतियों की आदत नह Wait sense मोधी जी जी जितना फोट न लगाना लगाओ हम करोनों लाखपती बनाने जा रहे हैं हमें कोई परटनी पर का आद खते वीोडिक आप अब दाने कें हो आप मोधी कें हो आप इसानों के नहीं हो मज़जूर के नहीं हो गरीबों के नहीं हो पिछड़ों के नहीं हो तर ये तो आदिवाशियों को नहीं हो वाइ और नरेंद्र मोधी जी ने करोणों युवाओं को बेरोजगार मनाया को विदाया हिंदुस्तान के बेरोजगार वाउन से कहा भाई और वैंघन ओ ठाली बजाओ थाली बजाओ थाली बजाओ और जो मज़े की बात आप सुनिये आपसे उन्होंने कहा थाली बजाओ और फिर एलेक्टोरल बॉंड स्कीम में जो लोग जिस कमपनी ने वैक्सीन बनाई उस कमपनी से बीजेपी ने करोणों रुपिया लिया करोणों आपका रुपिया नरेंद्र मोधी जी ने बीजेपी ने वैक्सीन बनाने वाली कमपनी से लिया आप मर रहे थे आपके पास ओक्सिचन नहीं था वेंटिलेटर नहीं था और आपसे वो कह रहे थे ठाली वजाओ और कंपनियों कह रहे थे हमें पैसा दो ये नरेंद्र मोधी की सचाई है इलेक्टोरल बॉंड में साफ लिखा है भाई और बेनों बेरोजगार युवाओं के लिए पहली नौकरी पक्की स्कीम है मतलब समझा देता हूँ हिंदुस्तान के बेरोजगार युवाओं को पब्लिक सेक्टर में प्राइवेट सेक्टर में सरकारी हस्पतालों में सरकारी कॉलिजिज युनिवर्सिटीज में सरकारी ओफिस्स में एक साल की अप्रेंटिशिप मिलेगी, ट्रेनिंग मिलेगी और बैंक अकाउंट में महीने के 8500 रुपए, साल के एक लाग रुपए करोणों युवाओं के बैंक अकाउंट में जाएंगे हम रुकने वाले नहीं है किसानों से कहना चाहता हूँ उन्होंने अरवपतियों का कर्जा माव किया हम आपका कर्जा माव करने जा रहे है और मजदूरों से कहना चाहता हूँ आज आपको 250 रुपए मिलता है मनरेगा में आपको 400 रुपए मिलेगा इंडिया गटबंधन की सरकारानी के एक दम बात आशा और अंगनवानी महिला उसे कहना चाहता हूँ आपकी आमदनी हम दुगनी करने जा रहे है बाई और बेनों मन बना लिया है जितना पैसा इन्होंने अदानी अंबानी को दिया उतना पैसा इंडिया गटबंधन की सरकार हिंदुस्तान के गरीब लोगों को किसानों को मजदूरों को बेरोजगार युवाओं को देने जा रही है कर लो जो करना है आपको आप जो करोगे करो हम जो करने वाले हम करेंगे बाई और बेनों एक बात याद रखो चुनाओं में 10-15 दिन बचे है मगर एक बात गैरंटी करके लिख लो हमने जो काम करना था अखिलेश जी ने इंडिया गटबंदन ने हम सब ने मिलकर पिछले दो साल से हम काम कर रहे हैं बारत जोड़ो यात्रा नफरत के बाजार में महबत की दुकान निया यात्रा इंडिया गटबंदन की मीटेंग हमने जो काम करना था भाई और बेहनो हमने कर दिया है आप गैरंटी लिख के ले लो नरेंद्रमोदी हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री नहीं बनेगा बात खतम हो गई है मीडिया वाले नहीं बताएंगे मगर याद रखो करोना के बारे में मैंने कहा था याद रखो नरेंद्रमोदी हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री नहीं बनने वाला है